हेलो फ्रेंड, मैं इमराना और welcome करती हूँ आपका अपने YouTube channel Meer home kitchen में। I hope आप सभी अच्छे होंगे। सुबह शाम की हल्की फुल्की भूख में अगर कुछ हल्का फुल्का या चटपटा खाने के लिए मिल जाए तो मज़ा ही आ जाए। तो ऐसी ही एक हल्की फुल्की सी नमकीन की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जिसे आप कम सामान से और कम समय में झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। खाने में बहुत टेस्टी होती है। एक बार आप इसे बनाकर महीनों भर स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। इस नमकीन को बनाने के लिए सबसे पहली चीज़ जो हमें चाहिए वो है पोहा। तो यहाँ मैंने दो कप पतला पोहा लिया है। पोहे भी दो तरीके के होते हैं, एक तो पतला पोहा होता है जिससे हम नमकीन वगैरह बनाते हैं, एक मोटा पोहा होता है जिससे हम पोहा बनाते हैं। तो हमें यहाँ पतले पोहे की ज़रूरत है। तो चलिए एक छलनी ले लीजिए और इस पोहे को छान लीजिए, क्योंकि इसमें बारीक बारीक सा आटा सा निकलता है। तो इससे अगर हम नहीं छानेंगे तो हमारा तेल ख़राब हो जाता है। तो पहले आप इसे छान कर लीजिए। और ये देखिए, आप देख सकते हैं इसमें कितना सारा आटा सा निकला है नीचे। तो चलिए अब जो हमने पोहे को छान लिया है अब आप उसे देख लीजिए, बहुत ही साफ़ हो चुका है। तो चलिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर इधर मैंने पहले ही तेल रख दिया था गरम होने के लिए। तेल बहुत अच्छे से गरम होना चाहिए, आपको ध्यान रखना है। जितना तेल गरम होगा उतना ही पोहा हमारा अच्छे से फ्राई होगा। तो चलिए पोहे को अब हम एक छलनी में डाल देते हैं। तो यहाँ हम थोड़ा-थोड़ा करके पोहे को फ्राई करेंगे। जैसे ही पोहा तेल में जाता है तुरंत फ्राई हो जाता है, देख सकते हैं आप, क्योंकि हमारा जो तेल है वो बहुत अच्छे से गर्म है। और जैसे ही ये बबल्स आने बंद हो जाए एकदम आप छलनी को ऊपर कर दीजिए। बस आपको इतना ही करना है। ये देखिए हमारा पोहा फटाफट से फ्राई हो जाता है। जब तक आपका पोहा भुनेगा तब तक आपको गैस का फ्लेम हाई रखना है और फटाफट से आप पोहा डालते जाइए और निकालते जाइए। और ये देखिए जैसे ही पोहा तेल में जाता है तुरंत खिल जाता है। तो बस पोहा हमारा फ्राई हो चुका है। अब दूसरी चीज़ जो हमें चाहिए वो है मूंगफली। तो चलिए कच्ची मूंगफली है, अभी हमें इन्हें फ्राई करना है। तो वैसे तो आप नमकीन को सेलो फ्राई करके भी बना सकते हैं या फिर आप ऐसे ही रोस्ट करके भी बना सकते हैं, लेकिन ऐसे जब हम फ्राई करके बनाते हैं तो एक तो वो लंबे समय तक रुक जाती है, दूसरा उसका टेस्ट भी बहुत आता है। तो यहाँ आपको मूंगफली को धीरे-धीरे फ्राई करना है और बहुत ज़्यादा आपको फ्राई नहीं करना। तो ये देखिए हमारी जो मूंगफली है वो फ्राई हो चुकी है। क्योंकि मूंगफली काफ़ी देर तक गर्म रहती हैं तो वो अपने आप में पकती रहती हैं, तो आपको थोड़ा सा पहले निकाल लेना है। तो चलिए अब हम इन्हें निकाल लेते हैं।
और ये देखिए, तीसरी चीज़ जो हमने ली है वो है रोस्टेड चना दाल। और ये जो चना दाल है ये बहुत जल्दी से फ्राई हो जाती है क्योंकि ये पहले ही भुनी हुई है। तो चलिए इस दाल को भी हम भून लेते हैं। और ये देखिए, ये जो दाल है हमारी बहुत जल्दी से भुनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसे भी निकाल लेते हैं। तो हमारी नमकीन के लिए सारी चीज़ें फ्राई हो चुकी है। इस नमकीन को हम बहुत ही कम सामान से बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए अब हम इसे और भी फ्लेवरफुल बनाने के लिए यहाँ हम करी पत्ता लेंगे, यानी कि मीठा नीम।
इसे भी हम फ्राई कर लेते हैं। जब आप करी पत्ता को फ्राई करें तो फ्राई करते समय पहले आप उसे थोड़ा सा डिप कीजिए, फिर आप निकाल लीजिए, फिर थोड़ा सा डिप कीजिए और फिर निकाल लीजिए, क्योंकि इसमें काफ़ी सारी छींटे आते हैं। तो बस आपको इसे सावधानी से फ्राई करना है। और ये देखिए हमारा जो करी पत्ता है वो भी अच्छे से करारा हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेते हैं।
अगर आप इस नमकीन को और भी टेस्टी बनाना चाहते हैं तो आप इसमें ड्राई फ्रूट फ्राई करके भी ले सकते हैं। तो चलिए यहाँ हमारी सारी चीज़ें फ्राई हो चुकी हैं और इन्हें मैंने एक फॉइल पेपर पे निकाल लिया था। तो चलिए इनका जो एक्स्ट्रा तेल है वो इस पेपर में आ चुका है। अब हम इन्हें मिक्स कर लेते हैं। तो अभी हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड कर लेते हैं क्योंकि हम इस नमकीन को थोड़ा सा चटपटा बनाएंगे। तो इसके लिए आधा चम्मच हम इसमें चाट मसाला डालेंगे, बहुत थोड़ा सा काला नमक डालेंगे। अगर आपके पास काला नमक है तो ज़रूर डालिएगा क्योंकि हमारी जो ये नमकीन है इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा इसमें हल्दी पाउडर और नमक डालेंगे। अगर आप इसमें मीठा फ्लेवर भी देना चाहते हैं तो आप इसमें चार से पाँच चम्मच चीनी पीस कर डाल दीजिए और इसे मिक्स कर लीजिए। और ये लीजिए हमारी नमकीन अच्छे से मिक्स हो चुकी है। कलर आप देख सकते हैं, आप ये मत सोचिएगा। तो ये सारे मसाले ऐड करने के बाद आप ये मत सोचिएगा कि इसमें किसी भी चीज़ की स्मेल आएगी। जब नमकीन गर्म हो तभी आपको ये मसाले ऐड करने, ना तो स्मेल आती है और मसाले भी नमकीन से अच्छे से चिपक जाते हैं। तो चलिए हमारी नमकीन बनकर हो चुकी है तैयार। और आप देख सकते हैं हमने कितने कम सामान और कम समय में हमने ढेर सारी नमकीन बनाकर तैयार की है। और जब आपका चटपटा कुछ खाने का मन करे या फिर हल्की फुल्की भूख में आप इस नमकीन को चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। और आप एक बार बनाकर एयर टाइट कंटेनर में भर कर दो महीने तक स्टोर कर सकते हैं, लेकिन ये दो महीने तक चलेगी ही नहीं, इतनी टेस्टी लगती है कि ये चार से पाँच दिन में ही ख़त्म हो जाएगी। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपकी फैमिली में सभी को बहुत पसंद आएगी। तो I hope आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.